Hello everyone, welcome to my channel. तो मैं मिल रही हूँ आपको जब hospital से कृषि आ गया था उसके एक दिन बाद, और है मेरे मौसी के बेटे की एनिवर्सरी, फ़र्स्ट एनिवर्सरी। तो उसके लिए मैं गिफ्ट लेने आई हूँ। तो ऊपर ये जो बड़े वाले बुद्धा जी दिख रहे हैं ना, इन्हीं में से मुझे कुछ तो लेना है, वो अच्छे लग रहे हैं मुझे। बाकी मैंने भगवान जी भी देखे, ये राधा कृष्ण पे मेरा बहुत दिल आ गया था, और एक आध चीज़ें और देखी, पर राधा कृष्ण मुझे याद आया मौसी के पास थे, तो फिर मैंने फाइनली डिसाइड किया कि मुझे बुद्धा जी लेने हैं। और ये जो शॉप है ये बरेली में राजेंद्र नगर में है। बहुत ही ज़्यादा सुंदर यहाँ पे आइटम मिलते हैं और बड़े ही रीज़नेबल प्राइस में मिलते हैं। I think online से भी सस्ता मिलता है यहाँ पर। क्रॉकरी वगैरह भी आप देखिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग है, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी है, तो मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। यहाँ से मैं अपने घर के लिए भी सोचूं कुछ तो लेके ही जाऊँगी। तो देखते हैं, अभी तो जाने में बहुत टाइम है, अभी तो मैं आई हूँ, तो देखते हैं क्या लेती हूँ। तो फाइनली मैंने ना बुद्धा जी जो हैं वो ले लिए हैं, पैक हो रहे हैं, बस निकलते हैं यहाँ से। और ये है मेरा भाई, मेरी मौसी का बेटा, और ये है उसकी क्यूट से वाइफ, बहुत ही प्यारी है। इसका नाम है शिवी और मेरे भाई का नाम है ईशू और वैसे उत्कर्ष। तो एनिवर्सरी है इन लोगों की, फ़र्स्ट एनिवर्सरी है, तो मैं तो इनकी शादी में जा नहीं पाई थी और यहाँ पर हूँ तो सोचा पहुँच जाती हूँ। इवन कृषिव की तबीयत ठीक नहीं थी ज़्यादा, क्योंकि वो कल ही डिस्चार्ज होके आया है, लेकिन फिर भी थोड़े से टाइम के लिए जो है वो हम लोग चले गए थे। ये मेरी दूसरी मौसी की, छोटी मौसी की बड़ी बेटी, और जॉब करती है ये भी। और यहाँ जो है वो मैं फालतू का डांस कर रही हूँ। मेरे घर में सिर्फ मैं ही हूँ जिसे डांस करना नहीं आता है। ये है मेरी सिस्टर, आप लोगों को पता ही होगा। और ऋषभ का मुंह आप देख ही सकते हैं कितना उतरा हुआ है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया है वो, पर मन बदलने के लिए जो है वो हम उसको यहाँ पर ले आए थे। ऋषिव और इव्यान जो मेरी बहन का बेटा है, इन दोनों के लिए हम लोगों ने सेम ड्रेस किया था। ये स्वेटर जो है वो सेम परचेज़ किया था, पर कश्यप का फिर हो गया कि ये जा नहीं पाएगा क्योंकि तबीयत ख़राब हो गई थी, एडमिट हो गया था। पर फिर लास्ट टाइम पे बिल्कुल एकदम ही जाने के टाइम पे बस आप समझो मैं रेडी हो गई थी, उसके बाद ही प्लान बना के चल रहे हैं। और यहाँ हो रहा है मस्ती भरा डांस। तो हमारे घर में ना सब एक से बढ़कर एक पागल है, सब बहुत ही ज़्यादा मस्त डांस करते हैं, है ना। और ये है मेरी रेड वाली जो आप देख रहे हो ना, ये जो मैंने अभी अपनी मौसी की बेटी दिखाई थी, उसकी छोटी बहन है, दो ही बहनें हैं ये। और यहाँ पतिदेव और बाकी सब लोग जो है वो डांस कर रहे हैं और बड़ा अच्छा लग रहा है। बस यहाँ सॉन्ग चल रहे हैं तो कॉपीराइट आ जाएगा, इसलिए मैंने जो है वो सब कुछ ही आवाज़ जो है वो गायब कर दी है।
बस खाना वाना खा के जो है वो हम लोग निकल गए थे और प्रोग्राम भी बहुत ज़्यादा देर नहीं चला था। मतलब एंड हो गया था तभी निकले थे। Then next day हमारे यहाँ थी पूजा, कथा सत्यनारायण की और हवन वगैरह रखा था। तो यहाँ मैं उसी के लिए तैयारी कर रही हूँ, चौक वगैरह बना रही हूँ, चौकी सजाऊँगी। जब मेरी बहन का बेटा हुआ था व्यान, तब से मम्मी का था कि हमें अपने घर में कुछ फ़ंक्शन करना है, बच्चा हुआ है। पर वो प्री मेच्योर हुआ था, फिर एक साल तक बहुत ज़्यादा बीमार रहा, एडमिट रहा दिल्ली में और वो सब चीज़ें बहुत चलती रही तो नहीं हो पाया। फिर कृषि हुआ तो हुआ कि साथ में जो है वो पूजा कर लेते हैं। तो लास्ट टाइम जब मैं बरेली गई थी, तभी कृषि चार महीने का था, तभी हम लोगों ने ना अच्छी पूजा वगैरह करने का, सबको खाना वगैरह करने का प्रोग्राम रखा था और फाइनल कर ली थी डेट और सबको इनविटेशन दे रहे थे। जिस दिन इनविटेशन दे रहे थे, बस चार छः फ़ोन कर पाए होंगे। तभी न्यूज़ आ गई थी कि मेरी जो ताई जी हैं, उनकी बेटी का बेटा जो है मतलब मेरी बहन, कज़िन बहन का, सिस्टर का बेटा जो है वो एक्सपायर हो गया है। तो फिर वो पूजा कैंसिल हो गई, फिर अच्छा नहीं लगता ऐसे करवाना तो नहीं हो पाया। फिर हम मुंबई आ गए। इस बार सोचा कि इस बार तो करवाएँगे ही, फिर से जो है वो डेट वगैरह निकाल ली। तो आज जब पूजा हो रही है, आज की डेट निकाली थी और इनविटेशन घर वालों को दे दिया था। फिर कृषि एडमिट हो गया तो सब कुछ ही कैंसिल हो गया। फिर मेरे हस्बैंड ने बोला कि जब भी बच्चों की पूजा है, क्यों इतनी कैंसिल हो रही है? बार बार कुछ ना कुछ अड़चने आए चली जा रही हैं, बच्चे बीमार हो गए, ये वो कुछ ना कुछ होता ही जा रहा है। तो किसी को मत बुलाओ, सिर्फ़ घर घर में पूजा करो। पूजा करना ज़रूरी है। कोई चीज़ बोली है तो आप उसको पूरा कर लो मतलब फ़ंक्शन वगैरह तो होते ही रहते हैं, खाना पीना होता ही रहता है।
बोलो सतदेव भगवान की जय।
पार्वती पिता महादेवा, पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लडवन को भोग लगे संत करे सेवा।
दुर्बल वीर कराली जिन पर कृपा करी स्वामी जिन पर कृपा करी। चंद्र चुन गावे स्वामी प्रेम सहित गावे। कहते शिवानंद स्वामी जपत हरि हर स्वामी मनवांछित फल पावे। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धु च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव मम देव देव कर रघुवंशनाथं मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं
च पिता त्वमेव त्वमेव धर्मो च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम
वहाँ पे रखना और अपने लोग यहाँ में सबका फ़ोटो खींच
श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये धर्मे।
हर हर महादेव।
श्रीमन्नारायण।
मैं जा रही हूँ अपना हेयर ट्रीटमेंट कराने के लिए। बहुत हेयर फॉल हो रहा है, डेंड्रफ भी बहुत हो रहा है और घर में शादी है मतलब मेरे देवर की शादी है तो मैं keratin करवाने वाली हूँ। पहले मैं रिबॉन्डिंग का सोच रही थी, एक्चुअली मेरी मासी का ही पार्लर है तो मैंने उनसे पूछा था तो उन्होंने बोला कि keratin ज़्यादा बेस्ट है, उसमें हेयर क्वालिटी जो है वो बेटर हो जाती है और रिबॉन्डिंग में बाल जो है वो डैमेज हो जाते हैं। तो मैंने सोचा चलो ठीक है, तो बस मैं वहीं जा रही हूँ और निकल रही हूँ अभी घर से। कृषु को लेके जा रही हूँ मम्मी, मैं और कृषु जा रहे हैं। सो कृषु के लिए मैंने बना ली है सूजी, मेवा की खीर, मखाना और ड्राई फ्रूट डाल के और एक सेक लिया है आलू का पराठा, क्योंकि अभी मैं वहाँ जाऊँगी तो बिज़ी हो जाऊँगी तो मैं तो बना नहीं पाऊँगी तो मुझे अच्छा नहीं लगता है। मौसी की बच्चियाँ भी जो है वो दोनों पढ़ती हैं तो मतलब बड़ी हैं लेकिन स्टडी कर रही हैं तो मुझे लग रहा है कि वो भी डिस्टर्ब होंगी फालतू में तो बेटर है कि मैं फ्री थी तो मैं बना के ले जाऊँ। तो आज मेरे कहीं और के भी प्लान्स थे, लेकिन मौसी का मतलब फ़ोन आया कि आज करा लो, फिर उनकी वर्कर जो है वो छुट्टी पे जा रही है तो इसलिए मैं सोचा चलो आज ही करवा लेती हूँ, कराना तो है ही। बस आज मैं निकल रही हूँ और जब मैं पहुँचूँगी वहाँ फिर आपसे मिलती हूँ। अभी कृषु और मम्मी जो है वो अंदर हैं, कृषु सो के उठा है जस्ट अभी तो उसका मैंने दूध वूध जो है वो सब कुछ पैक कर लिया है। बिल्कुल एकदम सेट होके जा रही हूँ कि कहीं पर भी जाओ तो आराम से वो खा पी सके, कोई टेंशन ना हो मम्मी को भी। तो बस आ गई हूँ मैं पार्लर में और यहाँ पर मेरा हो रहा है हेयर वॉश। तो मैं करके आई थी, पर फिर भी मौसी ने बोला कि जो है वो करना पड़ता है, उनके अलग प्रोडक्ट होते हैं तो यहाँ पर हेयर वॉश हो रहा है और शैम्पू को ना थोड़ी देर लगा के रखा गया है। यार मुझे तो लग रहा है मैं शादी के बाद आज कुछ करवा रही हूँ छः साल बाद।
तुम तो यूट्यूब बना रही हो अपना।
हाँ।
तुम्हारा रानी भी आ रही होगी खाली हैंड वॉश करते हुए आएगी।
नहीं। ज़रा मैं वो क्या मेरे को क्यों ले लिया फिर? तो बस हेयर वॉश जो है वो हो गया है। देन उसके बाद जो है इसको हेयर ड्राई किया जाएँगे, बालों को सुखाया जाएगा। देन उसके बाद मौसी ने बताया था कि कुछ अप्लाई करेंगे। मैं नाम भूल गई यार क्या होता है। आ, अगर आप लोगों को पता हो तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तो अभी काफ़ी ठंडा मौसम चल रहा है बरेली में तो यहाँ पर हेयर ड्रायर हो रहा है तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। देन ये है मेरी छोटी मासी तो ये कुछ तो मेरे बालों में अप्लाई कर रही हैं, मैं नाम भूल गई हूँ। आई थिंक अरंडी का तेल बताया था, पता नहीं कुछ तो बताया था, पर मुझे ध्यान नहीं आ रहा एग्जैक्टली पूछ कर बता दूँगी मैं आप लोगों को। आप लोगों को पता हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वाह मेरे ऐसी तो मैं आपसे कहती अपना सोफ़ा लैमिनेट कर लो।
है क्या बता बता कैची नहीं कैची।
बाल कर दिए लैमिनेट में तेरे।
ऐसे होता है मौसी?
हम्म।
हाँ यही वाली क्लिंग रैप ना पूरे सोफे पे लगा दी जाती है तो वो गंदा नहीं
यार यहाँ नहीं है कैची मैंने कहाँ रखी
कोई
होता है।
तुम्हारी?
सी भी ले लो ये तो हल्की है।
बाल काटे तुम्हें
अब ये कितनी देर रहेगा?
चालीस।
चालीस मिनट?
हाँ।
तब तक क्या करें?
चाय पियेंगे।
अच्छा तब तक हम कृषि को कुछ खिला दें। खिला सकते हैं?
यार माँ को अपने बच्चे की कितनी टेंशन होती है।
हाँ।
हाँ है बिल्कुल बच्चे माँ क्या बन जाओ बिल्कुल।
अरे यार अब बना के लाएँ। हमें लगा वो किसी से खा नहीं रहा है ना।
हाँ हकीकत है ये होती है।
हो गया।
है बहन।
चालीस मिनट मेरे बालों को क्लिंग रैप से रैप किया गया था। उसके बाद ना ये हेयर ड्रायर किया जा रहा है, बालों को स्ट्रेट करते हैं ना, उस तरीके से ड्रायर से किया जा रहा है। और भाई ये मुझे keratin का सबसे टफ पार्ट लगा। मतलब इतनी आँखों में मिर्ची लग रही थी ना, मौसी ने अपने पार्लर के गेट पे बैठ के, घर में ही पार्लर है उनका काफ़ी बड़ा तो गेट पे बैठ के जो है ये सब किया है जिससे धुआँ बाहर चला जाए और मैंने कृषिव को तो अंदर भेज दिया था। इतना धुआँ लग रहा था कि मेरी आँखें बहुत ज़्यादा जल रही थी। मुझे नहीं पता था कि ऐसा भी कुछ होता है, पर ये वाला मुझे सबसे बेकार पार्ट जो है वो लगा। पर बाल देखो आप कितने ज़्यादा स्मूथ हो गए हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे और शाइनी बाल जो हैं वो लग रहे हैं। और मेरा मन था कि मैं थोड़ा सा हाईलाइटिंग वगैरह भी करवाऊँ, पर ना अभी टाइम नहीं था। मतलब पाँच घंटे तो आराम से I think लग गए थे यहाँ पर। तो मैंने सोचा कि अब छोड़ो, कृषिव भी छोटा है और किसी से कुछ खा पी नहीं रहा था। तो मैंने सोचा फिर कभी देखते हैं। फ़िलहाल बाल जो है ना बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए हैं। आगे कैसे रहते हैं देखते हैं। यहाँ पर मौसी ने बनाया था हलवा, पकौड़े और यहाँ बस अपने पार्लर के यही मज़े हैं। तो बस बाल वाल जो है वो सुखाने के बाद मतलब ये सब हेयर डाई करवाने के बाद मैंने कृषिव को कुछ खिला पिला के जो है वो सुला दिया था, वो सो ही नहीं रहा था किसी के पास। करने के बाद एक बार फिर से जो है वो हेयर वॉश किया जाता है, उसके बाद जो है वो बालों को सुखाया जाता है। बस ये लास्ट प्रोसेस होता है। पूरे keratin में सिर्फ़ दो बार हेयर वॉश करवाया जाता है, रिबॉन्डिंग में काफ़ी बार होता है। मैं दो बार रिबॉन्डिंग भी करवा चुकी हूँ बहुत पहले, शादी से पहले। तो हो गई है कंप्लीट मेरी keratin और बाल आप देखो कितने ज़्यादा स्मूथ सिल्की लग रहे हैं। मुझे लग रहा है हमेशा मेरे बाल ऐसे ही रहे, बहुत ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। तो आज के व्लॉग कहीं पे एंड करते हैं। I hope आपने व्लॉग एंजॉय किया होगा। पसंद आया लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ अगले व्लॉग के साथ। Till then bye bye.